नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका learneasy में। दोस्तों, सम्पूर्ण भारतीय संविधान जिसको हम ONE LINER में कंप्लीट कर रहे हैं, उस श्रृंखला का आज का हमारा पार्ट आठ है, आठवां भाग है। इसके पहले हमने सात महत्वपूर्ण पार्ट्स को कंप्लीट किया था, जिनमें हमने महत्वपूर्ण अनुसूचियों और महत्वपूर्ण अनुच्छेदों की चर्चा पिछले वीडियो में की थी। आगे बढ़ते हैं पार्ट जो हमारा एट है इसमें, और बात करते हैं महत्वपूर्ण जो ONE LINER है उसके आगे उसकी। तो सबसे पहले बात करते हैं सवाल नंबर फर्स्ट की। तो आता है भारतीय संविधान में वर्तमान में अनुसूचियों की कितनी संख्या है। अगर हम वर्तमान की बात करते हैं तो जो अनुसूचियों की संख्या है वो कितनी है, तो ट्वेल्व, बारह अनुसूचियां हैं। कितनी है? बारह। नेक्स्ट सवाल है, प्रारूप समिति द्वारा कितनी अनुसूचियां प्रस्तुत की गई थी? जब प्रारूप समिति जिसके मुख्य जो जिसने मुख्य भूमिका निभाई थी, जो संविधान निर्मित हुआ उसमें, तो उसमें कितनी अनुसूचियां थी शुरुआत में? उस समय आठ अनुसूचियां थीं, ठीक है, जो प्रारूप समिति ने प्रस्तुत की थी। नेक्स्ट हम बात करते हैं अगले सवाल की। तो अगला सवाल हमारा है, जब संविधान अंतिम रूप से पारित हुआ तो कितनी अनुसूचियां थीं? तो जब संविधान अंतिम रूप से पारित हुआ था उस समय जो प्रारूप समिति ने प्रस्तुत की थी अनुसूचियां, उन्हीं को ही वैलिड किया गया था, आठों अनुसूचियां रखी गई थी। तो कितनी अनुसूचियां थी जब संविधान बना था, अंतिम रूप से जब पारित हुआ था, तो आठ अनुसूचियां थी। अगला सवाल है, संविधान की दूसरी सूची किससे संबंधित है? संविधान की जो दूसरी अनुसूची है उसका संबंध किससे है? तो उसका संबंध है महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के वेतन से, ठीक है, वेतन से संबंध रखता है जो दूसरी अनुसूची है। अगला सवाल है, राज्य और संघ शासित प्रदेशों का जो उल्लेख किया गया है संविधान में, वह किस अनुसूची में किया गया है? तो यह किया गया है प्रथम अनुसूची में, ठीक है, किसमें किया गया है? प्रथम अनुसूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के तहत भारतीय संविधान में नवी अनुसूची जोड़ी गई? जैसे कि अभी हमने बात की कि जब संविधान पारित हुआ तो उस समय कितनी थी? आठ थी। इसके बाद क्या हुआ, जोड़ी गई सूचियां, तो अनुसूची जो नवी जोड़ी गई, या ये कहें कि जो पहली अनुसूची एडिशनल जोड़ी गई तो वो नवी बनेगी, तो वो किस संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ी गई थी? तो यह जोड़ी गई थी पहले जो संविधान संशोधन हुआ पहला, उसमें ही जोड़ी गई थी। अगला क्वेश्चन भी इसी से संबंधित है, जो कि है कि दसवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ी गई थी? जो दसवीं सूची थी, दसवीं अनुसूची किस संविधान के संशोधन में जोड़ी गई थी? तो ये जोड़ी गई थी जो बावनवां संविधान संशोधन था उसमें, ठीक है।
जो बावनवा संविधान संशोधन था उसमें दसवीं अनुसूची जोड़ी गई। नवी पहले में, दसवीं बावनवे में। ग्यारहवीं की अगर बात करते हैं तो ग्यारहवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन में जोड़ी गई? सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थर्ड जो था, तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन था उसमें जोड़ी गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी एक अनुसूची और हमारी बची हुई है, उसी से रिलेट करते हैं। तो नेक्स्ट जो है क्वेश्चन है कि बारहवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ी गई? तो यहाँ पर ग्यारहवीं लिखा हुआ है, आप बारहवीं पढ़ेंगे। ग्यारहवीं तिहत्तरवें में जोड़ी गई थी और बारहवीं अनुसूची जो थी लास्ट वाली वो जोड़ी गई थी चौहत्तरवें संविधान संशोधन में। ठीक है, किसमें जोड़ी गई थी? चौहत्तरवें संविधान संशोधन में। अगला सवाल है, संविधान की तीसरी अनुसूची किससे संबंधित है? जो संविधान की तीसरी अनुसूची है उसका संबंध किससे है? तो संविधान की तीसरी अनुसूची शपथ और प्रतिज्ञा से संबंधित है। पहले की हमने बात कर ली, दूसरे की बात कर ली और तीसरी जो है वो किससे संबंधित है? शपथ और प्रतिज्ञा से। नेक्स्ट सवाल है, संविधान की छठी अनुसूची किस राज्य में लागू नहीं होती है? तो वह कौन सा राज्य है जहां पर संविधान की छठी अनुसूची जो है वह लागू नहीं होती है? तो वह राज्य है मणिपुर। ठीक है, मणिपुर में संविधान की छठी अनुसूची लागू नहीं होती है। अगला जो सवाल है वह हमारा है, किस अनुसूची में दल बदल कानून का वर्णन किया गया है? वह कौन सी अनुसूची है जिसमें दल बदल कानून को वर्णित किया गया है? तो जो संविधान की दसवीं जो टेंथ अनुसूची है उसमें दल बदल कानून का वर्णन है। अगला सवाल है, संविधान की किस अनुसूची में 22 भाषाओं को राज्य भाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? अभी तक की अगर हम बात करते हैं तो कुल कितनी भाषाएं हैं जो राज्य भाषा के दर्जा प्राप्त कर चुकी हैं? तो 22 है। तो ये किस अनुसूची में वर्णित है? तो ये वर्णित है संविधान की आठवीं अनुसूची में। ठीक है, किसमें? संविधान की आठवीं अनुसूची में। नेक्स्ट जो है हमारा सवाल है उसको देखेंगे। अगला सवाल हमारा, किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नवीं अनुसूची में शामिल किया गया है? जो वह कौन सा राज्य है जिसके आरक्षण विधेयक को नवीं अनुसूची में शामिल किया गया है? तो वह राज्य कौन सा है? वह है तमिलनाडु, तमिलनाडु राज्य। ठीक है, अगला सवाल देखेंगे तो आएगा, जब कोई नया राज्य गठित होता है, मान लीजिए कोई नया राज्य बनता है, किसी राज्य से टूटकर किसी राज्य में जुड़कर, भाषा के आधार पर, क्षेत्रफल के आधार पर, कैसे भी, एट एनी कंडीशन, जब कोई नया राज्य गठित होता है, सृजित होता है, तो संविधान की किस अनुसूची में परिवर्तन होता है?
तो जब नया राज्य गठित होता है या सृजित होता है तो संविधान के जो प्रथम अनुसूची है जिसमें राज्य और संघ क्षेत्रों का वर्णन किया गया है तो उसमें जो है परिवर्तन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कौन सी अनुसूची पंचायती राज्य से संबंधित है? संविधान की वह कौन सी अनुसूची है जिसका संबंध पंचायती राज्य से है? तो संविधान की जो अनुसूची है ग्यारहवीं, वह अनुसूची पंचायती राज्य से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम देखेंगे वह आएगा, पांचवी अनुसूची किससे संबंधित है? पांचवी अनुसूची किससे संबंधित है? तो जो पांचवी अनुसूची है उसका जो संबंध है विभिन्न राज्यों में, किसमें? विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्र के प्रशासन और नियंत्रण के लिए उपबंधों का वर्णन पांचवी अनुसूची में किया गया है। ठीक है, अगला सवाल देखेंगे, किस अनुच्छेद में नागरिकता का उल्लेख किया गया है? अब हम अनुच्छेद की अगर बात करते हैं तो एक कौन सा अनुच्छेद है जिसमें नागरिकता वर्णित है? तो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद पांच से ग्यारह में, पांच से लेकर ग्यारह तक में नागरिकता का उल्लेख किया गया है। अगला सवाल है, अंतिम रूप से पारित संविधान में कितनी अनुसूचियां और कितने अनुच्छेद थे? जो अंतिम रूप से संविधान पारित हुआ था उसमें कुल अनुसूचियों और कुल अनुच्छेदों की संख्या कितनी थी? तो कुल अनुसूचियों और कुल अनुच्छेदों की जो संख्या थी वह सॉरी 395 और 8 थी। अनुच्छेद आपके 395 और अनुसूचियां आपकी 8 थी। नेक्स्ट सवाल है, अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? जो अनुच्छेद एक है उसमें भारत को क्या कहा गया है? तो अनुच्छेद एक में जो भारत को कहा गया है वह कहा गया है राज्यों का संघ। ठीक है, राज्यों का संघ। सो दोस्तों, संपूर्ण भारतीय संविधान में ONE LINER में आज हमने चर्चा की महत्वपूर्ण वन लाइनर्स की पार्ट नाइन आपको उपलब्ध कराया जाएगा, जिसमें इसके आगे के वन लाइनर्स महत्वपूर्ण सवाल होंगे जो एग्जाम्स की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके जरूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा और अपने सुझाव हमें रेगुलर रूप से बताते रहें। साथ ही साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जरूर सब्सक्राइब कर लें अभी, और जो बेल आइकन है उस घंटी को बटन को जरूर प्रेस करें, जिससे जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आप प्राप्त करें और उनका लाभ जितने भी हमारे अपडेटेड वीडियो ने उन सबका लाभ आप उठा सकें। Thanks for watching, thank you.